हेलो दोस्तों, आप सभी का Ssc gk gyan में स्वागत है। आज हम इस वीडियो में संविधान के एक मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक राष्ट्रपति से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न को देखेंगे, जो agragami आने वाले किसी भी एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इस टॉपिक से प्रत्येक एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन प्रत्येक एग्जाम में पूछ लिया जाता है। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों आज आपका पहला प्रश्न है कि भारत में कार्यपालिका का अध्यक्ष कौन होता है? तो भारत में कार्यपालिका का अध्यक्ष राष्ट्रपति होता है। तो इसका राइट आंसर ये होगा। दोस्तों इसके अतिरिक्त याद रखिएगा, कार्यपालिका के अंतर्गत राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद आते हैं, जिसका प्रमुख राष्ट्रपति होता है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है, एक व्यक्ति राष्ट्रपति पद के लिए अधिकतम कितनी बार निर्वाचित हो सकता है? तो एक व्यक्ति राष्ट्रपति पद के लिए अधिकतम इसकी आयु सीमा निर्धारित नहीं की गई है, वो जितनी बार चाहे राष्ट्रपति पद के लिए निर्वाचित हो सकता है। तो इसका राइट आंसर डी होगा। दोस्तों इसके अतिरिक्त आप याद रखिएगा, इसकी अधिकतम आयु सीमा निर्धारित नहीं की गई है, जबकि राष्ट्रपति पद के लिए न्यूनतम आयु 35 वर्ष होता है। इसको आप याद रखिएगा, ये कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए अधिकतम आयु कितनी होनी चाहिए? राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए अधिकतम आयु का कोई जिक्र नहीं किया गया है। इसका राइट आंसर डी होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति का निर्वाचन किस प्रकार से होता है? राष्ट्रपति का निर्वाचन अप्रत्यक्ष रूप से होता है। इसका राइट आंसर बी होगा। दोस्तों इसके साथ आप याद रखिएगा, राष्ट्रपति के निर्वाचन के समय कौन कौन भाग लेता है? तो राष्ट्रपति के निर्वाचन के समय लोकसभा के निर्वाचित सदस्य, राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य और विधानसभा के सदस्य इसमें भाग लेते हैं। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रपति पद के चुनाव संबंधित विवाद को किसे निर्देशित किया जाता है? राष्ट्रपति पद के संबंधित जो चुनाव होता है उससे संबंधित किसी प्रकार का विवाद होता है तो उसका निर्णय उच्चतम न्यायालय द्वारा किया जाता है। तो इसका राइट आंसर डी होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि राष्ट्रपति पद के उम्मीदवारों को चुनाव प्रचार हेतु कितना समय मिलता है? राष्ट्रपति पद के उम्मीदवारों को चुनाव प्रचार हेतु 2 सप्ताह का समय मिलता है। इसका राइट आंसर बी होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि भारत के राष्ट्रपति का चुनाव कितने वर्षों के लिए होता है? भारत के राष्ट्रपति का चुनाव 5 वर्षों के लिए होता है। तो इसका राइट आंसर बी होगा। दोस्तों इसके साथ आप याद रखिएगा, उपराष्ट्रपति और राज्यपाल का चुनाव भी 5 वर्षों के लिए होता है, जबकि राज्यसभा का चुनाव 6 वर्षों के लिए किया जाता है। 6 वर्षों के लिए राज्यसभा का चुनाव किया जाता है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रपति को हटाया जा सकता है। राष्ट्रपति को महाभियोग की प्रक्रिया द्वारा हटाया जा सकता है। इसका राइट आंसर डी होगा। दोस्तों इसके अतिरिक्त याद रखिएगा, महाभियोग का जिक्र अनुच्छेद 61 में किया गया है। अनुच्छेद 61 में महाभियोग का जिक्र किया गया है। महाभियोग की जो प्रक्रिया होती है वो लोकसभा या राज्यसभा किसी भी सदन में इसको प्रस्तावित किया जा सकता है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया किस देश के संविधान से ली गई है? राष्ट्रपति पर महाभियोग की जो प्रक्रिया के लगाया जाता है वो अमेरिका के संविधान से लिया गया है। तो इसका राइट आंसर ए होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न आपका है, राष्ट्रपति को निम्नलिखित में से कौन पद और गोपनीयता की शपथ दिलाता है? तो राष्ट्रपति को पद और गोपनीयता की शपथ भारत का मुख्य न्यायाधीश दिलाता है। तो इसका राइट आंसर ए होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है आपका कि राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के तहत भारत के मुख्य न्यायाधीश के समक्ष शपथ ग्रहण करता है? इसका राइट आंसर बी होगा, अनुच्छेद 60। अनुच्छेद 60 के तहत राष्ट्रपति अनुच्छेद 60 के तहत राष्ट्रपति मुख्य न्यायाधीश के समक्ष शपथ ग्रहण करता है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, यदि राष्ट्रपति त्यागपत्र देना चाहे तो अपना त्यागपत्र किसे संबोधित करता है? यदि राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र देना चाहे तो अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को संबोधित करता है। तो इसका राइट आंसर बी होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। तो इसका राइट आंसर बी होगा। दोस्तों इसके साथ साथ आप याद रखिएगा, स्वतंत्र भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर एस राधाकृष्णन थे। और दोस्तों इसके अतिरिक्त याद रखिएगा, सबसे लंबे समय तक राष्ट्रपति के पद पर कौन रहे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद रहे, जो 12 वर्षों तक रहे। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पे चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से भारत का राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति नहीं करता है? तो निम्नलिखित में से भारत राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति नहीं करता है? तो इसका राइट आंसर होगा बी, प्रधानमंत्री। सॉरी, प्रधानमंत्री नहीं होगा, इसका राइट आंसर ए होगा, उपराष्ट्रपति भारत का राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति की नियुक्ति नहीं करता है, इसका राइट आंसर ए होगा। चलिए दोस्तों, इसके अतिरिक्त आप याद रखिएगा दोस्तों, राष्ट्रपति लोकसभा के अध्यक्ष एवं राज्यसभा के अध्यक्ष को भी नियुक्ति नहीं करता है। तो चलिए दोस्तों, अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है, किसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा नहीं होती है? तो लोकसभा के अध्यक्ष को भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त नहीं किया जाता है, तो इसका राइट आंसर ए होगा। दोस्तों, इसके अतिरिक्त राष्ट्रपति भारत के मुख्य न्यायाधीश और सेना प्रमुख भी होता है, इसको भी आप याद रखिएगा। चलिए दोस्तों, अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, वित्त बिल के लिए किसकी पूर्व स्वीकृति आवश्यक है? वित्त बिल के लिए इसकी पूर्व स्वीकृति आवश्यक है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। वित्त बिल के लिए राष्ट्रपति की पूर्व स्वीकृति आवश्यक होती है। तो चलिए दोस्तों, अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, ये एग्जाम में कई बार पूछ लिया जाता है, इस प्रश्न को कई तरह पूछा जाता है। तो राष्ट्रपति दोनों सदनों में से कितने सदस्यों को नामित करता है? तो राष्ट्रपति दोनों सदनों में से 14 लोगों को नामित करता है। दोस्तों, इसके साथ आप याद रखिएगा कि लोकसभा में 2 आंग्ल समुदायों को नामित करता है और राज्यसभा से 12 आंग्ल समुदायों को नामित करता है। तो दोनों मिला के 14 सदस्य को राष्ट्रपति दोनों सदनों में से सदस्यों को नामित करता है। चलिए दोस्तों, अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि भारत के राष्ट्रपति ने आर्थिक संकट की घोषणा कब की थी? तो भारत के राष्ट्रपति ने आर्थिक संकट की घोषणा 1962 में की थी, तो इसका राइट आंसर ये होगा। दोस्तों, इसके साथ आप याद रखिएगा कि 1962 में भारत और चीन के बीच युद्ध हुआ था, जबकि 1971 में भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था। इन सबको दोस्तों आप याद रखिएगा। चलिए दोस्तों, अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति के पास कौन सी वीटो शक्ति होती है? तो भारत के राष्ट्रपति के पास पूर्ण निषेध, निलंबित निषेध, पैकेट निषेध, ये इस सभी प्रकार की वीटो शक्ति होती है। तो इसका राइट आंसर डी होगा। चलो दोस्तों, अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति के उम्मीदवार के लिए क्या आवश्यक नहीं है? राष्ट्रपति के उम्मीदवार के लिए उसकी आयु 35 वर्ष होना चाहिए, यह भी आवश्यक है। सांसद चुने योग्य जाने की योग्यता होना चाहिए, यह भी आवश्यक है। और देश का नागरिक हो, यह भी आवश्यक है। जबकि राष्ट्रपति के उम्मीदवार के लिए वह पढ़ा लिखा हो, ये इसका जिक्र नहीं किया गया है, ये कोई आवश्यक नहीं है। तो इसका राइट आंसर बी होगा। चलिए दोस्तों, अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रपति के चुनाव में विवाद होने पर किसकी सलाह ली जाती है? तो राष्ट्रपति के चुनाव में विवाद होने पर सर्वोच्च न्यायालय की सलाह ली जाती है। तो इसका राइट आंसर सी होगा।
चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है, भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष कौन होता है? भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष राष्ट्रपति होता है। तो इसका राइट आंसर ये होगा। दोस्तों इसके साथ ही आप याद रखिएगा, राष्ट्रपति का जिक्र अनुच्छेद 52 में किया गया है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, लाभ के पद का निर्णय कौन करेगा? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों, लाभ के पद का निर्णय कौन करेगा? तो लाभ के पद का निर्णय राष्ट्रपति एवं राज्यपाल करेंगे। तो इसका राइट आंसर ए होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति निर्वाचन होने की न्यूनतम आयु सीमा क्या है? भारत के राष्ट्रपति निर्वाचन होने की इसकी न्यूनतम आयु सीमा 35 वर्ष है। तो इसका राइट आंसर सी होगा। दोस्तों इसके साथ आप याद रखिएगा, भारत के राष्ट्रपति निर्वाचन होने के लिए न्यूनतम आयु सीमा 35 वर्ष है, जबकि इसकी अधिकतम आयु सीमा का कोई जिक्र नहीं किया गया है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाने का अधिकार है। तो भारत में राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाने का अधिकार संसद के दोनों सदनों के पास होता है। तो इसका राइट आंसर सी हो। लोकसभा एवं राज्यसभा किसी भी सदन के लोकसभा राज्यसभा किसी भी सदन द्वारा ये महाभियोग राष्ट्रपति पर लगाया जा सकता है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन हमारे देश के दोनों सदनों में से किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता है? निम्नलिखित में से कौन हमारे देश के दोनों सदनों में से किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता है? इसका राइट आंसर सी होगा, राष्ट्रपति। राष्ट्रपति जो होता है दोनों सदनों में से किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। युद्ध की घोषणा या शांति का फैसला करने में कानूनी रूप से सक्षम है। तो युद्ध की घोषणा या शांति का फैसला करने में कानूनी रूप से राष्ट्रपति सक्षम है। तो इसका राइट आंसर ये होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कितने वर्ष तक राष्ट्रपति रहे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद 12 वर्षों तक राष्ट्रपति के पद पर रहे। इसका राइट आंसर सी होगा। और दोस्तों इसके साथ अब याद रखिएगा कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति भी रहे हैं, इसको याद रखिएगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेता है? तो दोस्तों आप पहले ये आप याद रखिएगा, राष्ट्रपति में चुनाव लेने वाले लोग हैं लोकसभा के सदस्य निर्वाचित सदस्य होते हैं, राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य होते हैं और विधानसभा होता है।
विधानसभा के सदस्य होते हैं। तो दोस्तों ये राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेने वाले राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य, लोकसभा के निर्वाचित सदस्य और विधानसभा के होते हैं, जबकि विधान परिषद के सदस्य इसमें भाग नहीं लेते हैं। तो इसका राइट आंसर डी होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुसार कार्यपालिका का प्रमुख कौन होता है? तो भारतीय संविधान के अनुसार कार्यपालिका का प्रमुख राष्ट्रपति होता है। तो इसका राइट आंसर सी है। दोस्तों ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है। तो दोस्तों कार्यपालिका के अंतर्गत राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद होते हैं, जिसका प्रमुख राष्ट्रपति होता है। तो दोस्तों यहाँ पे आपके most important 30 plus question, 30 question complete होते हैं। दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा।